शहर की ब्यावर खास रोड इस देश श्रीजवाला मुखी माता जी का मंदिर माता के भक्तों की आस्ता का केंदर है पहाड पर इस्थापित होने के कारण इसे डूंगरी माता जी के नाम से पहचाना जाता है नवरात्र के उद्रान मंदिर परिसर में दिन भर शद्धालू का ताता लगा रहता है शहर से दूर तथा जंगल में इस्थापित होने के बाद भी शद्धालू की शद्धा मंदिर से जुड़ी हुई है नवरातरा के अउसर पर शहर रता ग्रामीर शेत्र के शद्धालू प्रते दिन माता के दर्बार में नंगे पाउंचा कर हाजरी देते हैं प्रते दिन सुभे रता संधिया आर्टी में भारी भी मंदिर मिराती है शिजवाला मुकी माताजी की डूंगरी नियास के मंत्री जितेंदर दादीश के अनुसार मंदिर के शाहर के बाहर इस्थापित होने के कारण मंदिर परिसर का द्रश्य और भी रमनिक हो जाता है वर्शारितू के समय यहाँ पर श्रधालू परिटकों की आवाज़ा ही बनी रहती है मंदिर के आसपास जंगली जानवर भी विचरन करते रहते हैं लेकिन आस तक किसी भी जंगली जानवर द्वारा किसी पशू और मनुष्य को किसी प्रकार का कोई हानी नहीं पहुचाई कई है श्रधालू इसे माताजी का ही आशिरवात मांते हैं मालूम हो कि ब्यावर शहर के सनस्थाप करनल चौर डिक्षन धार्मिक प्रवर्ति के शाशक थे उनने ब्यावर शहर की स्थापना के साथ ही शहर में धार्मिक स्थलो के विकास पर विशेश ध्यान दिया और शहर के विबिन हिस्तों में धार्मिक इस्थलों की इस्थापना की इसी काड़ी में सन 1845 में करनल दिक्षन ने शहर के बाहर ब्यावर खास रोड पर श्री ज्वाला मुखी माता के मंदिर की इस्थापना की इस दुरान उन्होंने माता जी के नाम जमीन का पट्टा वे तामरुपत भी जारी किया वर्तमान मंदिर ट्रस्ट के पास माता जी मंदिर के पास कई एकड़ भूक्रशी भूमी भी है श्रधा की प्रतिमूर्ती जौला मुखी माता जी के दर्बान में सच्चे मन से अरदास करने वालों की माता जी हमेशा जोलिया भरती है नवराति पर्वे के दुरान मंदिर में विशेश पूजा अर्षना के कारेकरम आयोजित किये जाते हैं जिसमें भारी संख्या में श्रधा लोग भाग लेते हैं कि अबैं जिसमें यहां होटल रात्म है यह यहां होटल रात्म है कि नई पेशकर राजरानी मल्टी क्यूजिन रस्ट्रेंट जहां आप पाएंगे गार्डन रस्ट्रेंट और एसे रस्ट्रेंट की बहतरिन सुविधा के साथ खाने के उस्तम व्यवस्ता में चाइनीज, इडालियन, पंजाबी, साउथ इंडियन, मैक्सिकेन, लेबनेश वे और भी अन्य वेंजनों के साथ भूजन की एक से बढ़कर एक वेराइटिया, तो आज ही चले आए राजरानी मल्टी क्यूजिन रस्ट्रेंट, होटल राजमहर, जोद्पू रोड ब्यावर, फोन नमबर 0162-2249-04-2245-30-00